ओ हो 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 हो, आज पता नहीं ऐसा हेलीकॉप्टर। हेलो डियर स्टूडेंट्स, देखिए आज क्या है कि हड़प्पा सिविलाइजेशन में उतरना था तो हेलीकॉप्टर से आने का सोचा, बट हेलीकॉप्टर ही जो है इधर उधर हो गया और सारा इंटरनेट कनेक्शन टूट गया। लेकिन फिर भी मैं कोशिश करके जो है आपके लिए ये लेके आया हूं, ये क्लास बहुत मुश्किल से लेके आया हूं, मैं आपको बता रहा हूं। और पूरा पूरा जो है पशुपति शिवा के आ, जो है यहाँ पे आपके सामने आए हैं और ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले पशुपति शिवा है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं जो असली पशुपति शिवा जो हड़प्पा सिविलाइजेशन के अंदर जो वो आ, जिनको पूछते थे लोग, वो है ये, ठीक है। और ये क्या है ये, तो ये योगा के पोस्चर में है। किसमें है? योगा। अच्छा, एक चीज थोड़ा सा एक बार बता दीजिए, वॉइस और वीडियो एकदम प्रॉपर है क्या, एक बार बता दीजिए। राइट, हाँ, ओके, राइट। तो देखिए इस तरह का जो एविडेंस है, ये एविडेंस हमको मिला है, ये ध्यान रखिएगा। हाँ, एक बार ये पेन ले लेते हैं अपन यहाँ पे।
ओके, ठीक है, परफेक्ट है एकदम, बहुत बढ़िया। देखिए ये एक एविडेंस है आ, बहुत पुराना हड़प्पा जो है, हड़प्पा सिविलाइजेशन का सबसे भारी ये फोटो मिली है जिसमें योगा का पोस्चर है, ठीक है। और आज क्या है, योगा दिवस है, योग दिवस है, है ना। इनकी सील जो है इस तरह की मिली है और इन्हें क्या कहा जाता है, पशुपति शिवा, बिल्कुल हाँ जी। और यहां से हमको एक और चीज का पता चलता है आज इस साल का 2023 का सबसे बड़ा क्वेश्चन, इंटरनेशनल योगा डे 2023 की थीम क्या है? तो थीम क्या है, योगा फॉर वासुदेव कुटुंबकम। जी ट्वेंटी की टैगलाइन जो है, है ना, हाँ, अंतरराष्ट्रीय योग दिवस है। अच्छा, एक मैं आपको बताता हूं कि एक है नेशनल साइंस डे। तो नेशनल साइंस डे जो है सिर्फ इंडिया मनाता है, तो नेशनल एक नेशन बनाता है। जब दो या दो से अधिक नेशन बनाते हैं, अधिक राज्य बनाते हैं, तो उसको हम कहते हैं इंटरनेशनल डे। और जो पूरी दुनिया यानी कि पूरा वर्ल्ड बनाता है उसको हम क्या कहते हैं, वर्ल्ड डे। जैसे वर्ल्ड वाटर डे हो गया, वर्ल्ड एनवायरमेंट डे हो गया, है ना। तो यहां पे इंटरनेशनल योगा डे की थीम क्या आई है, योगा फॉर वसुदेव कुटुंबकम, राइट। आज तो नेट प्रॉब्लम है, है कि नहीं, नेट प्रॉब्लम आज ज्यादा है मुझे लग रहा है। हम्म, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो वासुदेव कुटुंबकम जो है योगा डे की थीम है और यहां पे आज हम पढ़ने वाले हैं Indus valley civilization, also known as Harappa civilization और ऑल्सो नोन एज सिंधु घाटी सभ्यता। बहुत ही शानदार यहां पे हम करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। अच्छा, indus valley civilization का पहली बार कैसे पता पड़ा? 1921 में जब दयाराम साहनी ने पहली बार हड़प्पा की खोज करी। उन्होंने खोद के देखा तो उनको पूरी दीवार दिख गई, है कि नहीं। और जब दीवार दिखी तो उसको खोदते गए तो पूरी की पूरी सिटी आ गई और उस सिटी का नाम क्या रखा गया, हड़प्पा। और उसी से हमारा हड़प्पा सिविलाइजेशन हुआ, क्योंकि वो सिंधु नदी के पास थी। किसकी? सिंधु नदी के किनारे सारे के सारे थे, तो इसी वजह से जो है उसका indus valley civilization कर दिया। बट मुझे एक बात समझ नहीं आई, सिंधु ठीक है, सिंध भी ठीक है, बट ये हिंदुस्तान वर्ड कैसे आ गया?
सिंधुस्तान तो मैंने सुना है, पहले हमारे भारत को सिंधुस्तान बुलाया जाता था क्योंकि सिंध नदी के किनारे था, है ना, लेकिन अब हम हिंदुस्तान बुलाते हैं। तो एक्चुअली क्या है कि जो लोग थे हमारे वो स को हाँ ह पढ़ते थे, तो सिंधुस्तान से क्या हो गया, हिंदुस्तान हो गया। सिंधु होने चाहिए थे जो हिंदू हो गए, इस तरह से हुआ है, ठीक है। और इट वॉज लार्जर, देखो मैं आपको बताना चाहता हूं, सबसे बड़ा सिविलाइजेशन, सबसे बड़ी सभ्यता कौन सी है, भारत की, ठीक है। चलिए देखते हैं। नॉर्दर्न मोस्ट साइड जो है मंडा है, और मंडा जो है जम्मू कश्मीर पे है, है ना, हाँ। और वेस्टर्न मोस्ट साइड जो है सबसे इधर की साइड वो क्या है, सुतका, आ, सुतकंदोर है, जो कि ईरान और पाकिस्तान के बॉर्डर पे है। इतना वाइड है हड़प्पा सिविलाइजेशन। फिर अगर हम साउथ की बात करते हैं तो देमाबाद, देमाबाद है यहाँ पे, हाँ इधर की साइड में, जो कि महाराष्ट्र का पार्ट है। और ईस्टर्न मोस्ट साइड जो है उत्तर प्रदेश का आलमगीर, ठीक है, राखी गढ़ी के आगे की पार्ट जो है, ठीक है। तो इस तरह का जो है हमारा हड़प्पा सिविलाइजेशन है। और आज मैं इतनी इंटरेस्टिंग चीजें आपको बताने वाला हूं, इतनी इंटरेस्टिंग मैं फोटोज आपको दिखाने वाला हूं, आप याद रखोगे उस चीज को। चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो कुछ छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट फीचर्स देख लेते हैं। हाँ, इंपॉर्टेंट फीचर्स की बात करें अगर हम तो systematic town planning on the lines of grid system. Systematic planning का मतलब क्या होता है? राइट, एकदम 90 डिग्री पे। हाँ, मुझे तो कुछ डाउट लग रहा है वैसे। ओके, एकदम परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है, हाँ चलेगा, ठीक है। Use of burned bricks in construction. Burned bricks आजकल भी जो है बर्न्ड ब्रिक्स लगाते हैं, वही का वही जो है पहले भी लगाते थे। हाँ, underground drainage system, drainage system इतना शानदार जिप्सम का बनाया हुआ, ऑसम, ठीक है। Own characteristic pottery seals and script, खुद की ही स्क्रिप्ट है, खुद की ही पोट्री बनाई हुई है और खुद की ही सील्स बना रखी थी उस समय की, बहुत बढ़िया। फोर्टिफाइड सिटाडेल, अच्छा सिर्फ चनुदारों को छोड़ के हर जगह सिटाडेल बनाया गया था। सिटाडेल क्या होता है वो देख लेते हैं। नीचे की साइड में सिटी और ऊपर की साइड में सिटाडेल, तो इसका मतलब है कि कोई राजा का प्रमाण हुआ होगा, है ना। लेकिन एक्चुअली में सिटाडेल में बड़े लोग रहते थे, राजा का कोई प्रमाण है नहीं अभी तक हमारे पास, अभी तक टिल डेट अपन को मिला नहीं है। और इसके बारे में अगर आपको पता हो तो ये आप आज की क्लास में बहुत बार आप देखने वाले हो। ये है द ग्रेट बाथ, कौन सा है? ग्रेट बाथ। चलिए आगे बढ़ते हैं।
कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें अगर हम, हाँ राइट, तो Indus valley civilization is named after Indus river system, ठीक है, इंडस के रिवर सिस्टम पे है ये। और एलुवियल प्लेन्स, आ, मुझे एक सिंपल सी बात बताओ, जहां पे नदी बहेगी तो उसके आसपास फर्टाइल रीजन होगा, और मैंने आपको बताया जब भी कोई फर्टाइल रीजन होता है तो वहां पे हमेशा एलुवियल सॉइल पाई जाती है, तो एलुवियल प्लेन्स है। आपके यूपी का इलाका देख लो, मध्य प्रदेश का इलाका देख लो, है ना, पंजाब का इलाका देख लो, एलुवियल सॉइल खूब सारी है, है ना। तो यहाँ पे एनिमल्स भी रेयर करते थे, चाहे शीप हो, dogs, goats, cattle, buffalo, elephants, और कहीं पे भी हॉर्स का नहीं मिला है, लेकिन एक सुरकोटा जगह है वहां पे हॉर्स के एविडेंसेस मिलते हैं। अब वो फिक्स नहीं है हॉर्स है या नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत मिलता है। वो क्यों, वो अभी आपको मैं आज की क्लास में बताऊंगा। कैपिटल सिटी जो बात करें इनकी हड़प्पा की, तो एक मोहनजोदारो है और एक हड़प्पा है, दो ही कैपिटल सिटी थी और ये दोनों ही पाकिस्तान में है, ठीक है। पहले के जमाने में, यानी कि पहले के जमाने में नहीं, मतलब 2020 तक, 2020 तक सबसे बड़ी, सबसे बड़ी जो आ, साइट थी इंडस वैली की वो थी मोहनजोदारो। लेकिन अब जो है वो बन चुकी है राखी गढ़ी, जो कि कहां पर है आपको अच्छे से पता है, भारत में है। The Harappa is the first site to be excavated in nineteen twenties. उन्नीस सौ बीस में सबसे पहले हड़प्पा करा, अभी मैंने आपको बताया था। अब बात करते हैं हम यहां पे आगे की। बेक्ड ब्रिक्स मिले थे, ड्रेनेज सिस्टम मिला था, ये सारी की सारी चीजें जो है वापस से कुछ फाइंडिंग थी। अब जो है यहां से सेशन हो रहा है, अब आपका इंफॉर्मेटिव सेशन जो है, और आप लोगों के लिए ये एक स्लाइड एक क्वेश्चन है, कभी-कभी तो एक स्लाइड तीन चार क्वेश्चन भी हो सकती है। अब से हाँ, हड़प्पा सिविलाइजेशन का एक काम करो, ए फोर साइज का पेपर लो, आगे और पीछे की साइड में इनको नोट डाउन कर लो, नोट्स बन जाएंगे प्रॉपर, वर्ल्ड बेस्ट नोट्स हो जाएंगे, उसके अलावा कुछ पढ़ना ही नहीं है। जॉन मार्शल जो कि फर्स्ट रिसर्चर थे जिन्होंने इनका नाम रखा था इंडस वैली सिविलाइजेशन। वापस से मैं एक बार चीज बताना चाहता हूं, देखो दयाराम साहनी ने तो 1921 में एक्सकेवेशन स्टार्ट करी थी, लेकिन उन्होंने नाम नहीं कॉइन किया था। नाम कॉइन करने वाला कौन पर्सन था? उनका नाम था John Marshall. Indus valley civilization ढाई हजार से लेके 1750 तक बीसी में थी। हाँ बिल्कुल सही है। हाँ अल्केश का क्या डाउट है एक बार वापस से प्लीज पूछ लीजिए, मैं आपको बता दूंगा। The most distinctive feature of Harappa civilization was it urbanization. आज भी गांव के अंदर अर्बनाइजेशन नहीं है, और उस समय आज से कुछ 4500 साल पहले अर्बनाइजेशन था।
हद हो गई ये तो। हाँ, sheeps and goats, dogs, humped cattle, buffalo तो मिले ही थे, एलिफेंट भी डोमेस्टिकेट यहाँ पे करते थे। और कैपिटल तो आपको अभी मैंने बताया ही था। पोर्ट सिटीज, यहां से एक क्वेश्चन बनेगा भाई, एक क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। हाँ, जैसे यूपी का भारी एग्जाम है, एंशिएंट जीके से पूछ लिया फिर क्या करोगे। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, आ, सुतकन, जेंदौर, बालाकोट, लोथल, अलादीनो एंड कुंतसी, ये पोर्ट सिटीज है। पोर्ट का मतलब क्या होता है, जहां पे पानी है और बंदरगाह जिसको कहते हैं, तो पोर्ट सिटी है। और आपसे क्वेश्चन पूछेंगे कि इन चारों में से कौन सी पोर्ट सिटी नहीं है, और एक धोलावीरा दे देंगे जी। When will you resume current affairs classes? Ji current affairs के जो क्वेश्चंस है मैं बारह पंद्रह में लेके आता हूं, बारह पंद्रह की जो क्लास होती है ना इसके जस्ट बाद उसमें मैं लेके आता हूं, ठीक है। हाँ, the Indus Valley people were well acquainted with the use of both cotton and wool. फिर देखिए स्पेशल फीचर्स, देखो आ, एक छोटी सी बात बोल रहा हूं, आ, ये जो मैंने प्रिपेयर करने में आ, दो दिन लगे हैं, दो दिन। और मजे की बात यह है कि मैं ऐसे ऐसी चीजें मैं आज आपको दिखाने वाला हूं, हाँ, स्पेशली ओनली फॉर यू, हाँ, कि कौन कौन सी, मतलब कि अगर किसी को जीके में इंटरेस्ट नहीं है तो वो भी उत्सुक होके जानेगा कि आज क्या है ऐसा कुछ, ठीक है। तो मैं बहुत पुरानी पुरानी चीजें, प्राचीन प्राचीन चीजें आपके सामने लेके आया हूं। चलिए, तो सबसे पहली जो चीज है वो है टाउन प्लानिंग एंड स्ट्रक्चर। तो टाउन प्लानिंग का क्या होता था कि नीचे की साइड में सिटी होती थी और उसके ऊपर क्या होता था यहाँ पे, आ, एक तो 90 डिग्री पे रोड्स होती थी, ठीक है। आजकल भी 90 डिग्री पे रोड नहीं होती है इतनी, चौराहे कैसे बनते, कोई इधर जा रहा है कोई इधर जा रहा है, लेकिन उस समय कितना 90 डिग्री पे, राइट। हाँ, बर्न्ड ब्रिक्स थे, जिप्सम, जिप्सम का लगाते थे, हाँ, तो जिप्सम का जब हम लगाते थे तो क्या है कि वो पानी नीचे नहीं जाने देता था, वहीं पे स्टोर कर लिया करता था। सिटी दो पार्ट में रेस थी, है ना, नीचे की साइड में टाउन और ऊपर की साइड में सिटाडेल। सिटाडेल को हम आज के तारीख में फोर्ट कह सकते हैं, जैसे मेहरानगढ़ फोर्ट है, जयपुर में फोर्ट है, उस तरह से किला कह सकते हैं हम। फिर और मोस्टली जो बिल्डिंग्स थी वो प्राइवेट वेल्स थे और प्रॉपरली वेंटिलेटेड बाथरूम्स। बाथरूम्स कैसे थे वो सुनो आप। ये एक जने का घर, ये दूसरे जने का घर, ठीक है। इस साइड में बाथरूम कनेक्टेड, इसका जो ड्रेनेज है वो ड्रेनेज आगे से आगे कनेक्टेड, ठीक है, ऐसे खूब सारे अलग अलग घर के ड्रेनेज कनेक्टेड, और फिर ड्रेनेज जो है एंड में जाके बाहर की थोड़ा सा दूर जाके वहां पे एकदम डिग हो जाते थे। अभी भी नहीं है ऐसा सिस्टम, इतना सिस्टम शानदार था, एडवांस ड्रेनेज सिस्टम था, और इतना शानदार कर दिया था उन लोगों ने कि जो पानी है, हाँ, पानी को वापस जो है इसको फिल्टर कर देते थे ये लोग। अभी मैं बताऊंगा किस तरह से फिल्टर करा है। हाँ, तो इस तरह का ये ग्रेट बात था। सिटाडेल देखो, ये ऊपर सिटाडेल हो गया, नीचे की साइड में यहाँ पे सिटी बसी हुई है, और यहाँ पे क्या है, ग्रेट बात है, सब लोग यहाँ पे आके नहाते होंगे पहले, पहले के जमाने में हमको क्या पता है कि नहीं। नेक्स्ट, कोई किसी को प्राचीन जमाने की बात याद है तो आप बताइएगा। पुनर्जन्म जो है, हाँ, एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर की अगर हम बात करें तो एग्रीकल्चर के एविडेंस हमको कैसे पता चलते हैं। एक छोटा सा टॉय देखा था अपन ने, जो अपन को मिला वहां पे जब हम खोद रहे थे, तो उसमें इस तरह की दो बुल टाइप थे और इसके ऊपर इस तरह की जो व्हील थी, यानी कि इनको व्हील के बारे में भी पता था, इनको कैसे सामान ले जाया जाता है, बुलक कार्ट कैसे बनाया जाता है, ये भी इनको पता था। तो ये एडवांस नहीं हो गए कुछ ज्यादा ही, बिल्कुल। तो वीट और बार्ले ये उगाते थे, जो मेन क्रॉप्स थी इनकी, वीट और बार्ले यानी कि गेहूं और जौ। Evidence of rice, cultivation of rice, Lothal और रंगपुर, रंगपुर करके जो जगह है वो कहां पर है, आ, गुजरात के अंदर है। तो लोथल में अपने को चावल मिले, चावल, ठीक है। फिर अदर क्रॉप्स डेट्स, डेट्स का मतलब क्या होता है आपको पता ही है, मस्टर्ड, सीसम, कॉटन, राय या फिर पीस, जो अभी बनता है एज इट इज वहां पे अभी भी बनता है। हाँ जी, बहुत बहुत ज्यादा अच्छी खासी नॉलेज थी जी। ये एग्रीकल्चर के बारे में हो गया। देखो अपन एक एक चीज ले रहे हैं, जैसे टाउन प्लानिंग हो गया, फिर उसके बाद में क्या हो गया, एग्रीकल्चर हो गया। अब तीसरा है डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, कि कौन कौन से जानवर वो रखते थे। तो ऑक्स, ऑक्स का प्लूरल होता है oxen, buffaloes, goats, sheeps, sheeps हाँ शीप है, पिग्स, सुअर भी थे, डॉग्स, कैट्स, एसेस, एसेस का मतलब क्या होता है, आ, गधे, camels were domesticated, humped bulls were favoured by the Harappans. जो हम्प्ड बुल्स थे, जिनके ऊपर जो बड़ा सा हम्प होता है, वो इतना क्यों था? हाँ, वो इसीलिए था क्योंकि एक्चुअली में सील पर उनका जो सील होता था, अभी मैंने आपको बताया था शायद सील याद हो तो, अभी आ जाएगा, कोई बात नहीं, मैं तो सब सील वील भी लेके आया हूं आज, ठीक है। तो वहां पे इंपॉर्टेंट था जी, बिल्कुल एलिफेंट थे ना, ये देखो लायन नहीं पता था, शेर नहीं पता था, लेकिन elephants and rhinoceros were well known, और राइनोसोरस को अमारी बोलते थे उस समय। देखो, not horse centred but evidence in Surkotada and Mohenjodaro and Lothal. Evidence है, क्या है? एविडेंस है, लेकिन पक्का नहीं है। वो क्यों है, नहीं है वो मैं अभी आपको बताऊंगा, वो फोटो लेके आया हूं प्राचीन वाली, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, ये देखो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, ये रहा, ये जो मैं आपको बता रहा था, ऐसी तरह की जो सील है ये अपने इंडिया में पाई गई है, रोमन में पाई गई, रोम में पाई गई है, मेसोपोटामिया में पाई गई है। कहां से आई ये सब? इंटरनल ट्रेड चलता था, ठीक है, इनके बीच में। देखो एलिफेंट नाइफ की सील्स है, ये देखो छोटा सा जो बुल शेप आ, आ, क्या कहते हैं इसको, टॉय है, ठीक है, खिलौना भी बच्चों के लिए ऐसे बनाते थे इस तरह की। यहाँ पे जो मैं फोटो भेज रहा हूं, हाँ शानदार है ये। ये क्या है? Domestication of animals. इसके बाद आता है टेक्नोलॉजी एंड क्राफ्ट। तो एक बहुत ही शानदार मैं आपको फोटो दिखाने वाला हूं, हाँ, एक बहुत ही ब्यूटीफुल गर्ल की, जो कि आप आ, इतनी ब्यूटीफुल है वो कि बच्चे डर जाते हैं, राइट। दिखाते हैं, चॉप हो गई क्या ये? हाँ मैं लाया तो था वैसे, रुको दिखाते हैं आपको। हाँ ये देखिए, आपको बहुत अच्छे से देखिए इस चीज को। ये एक लेडी है, हाँ, जिन्होंने अपने गले के अंदर हार डाल रखा है, ये वाला, ये इनके हार मिला था इनको। हाँ, तो ये आप लोगों के लिए एक बहुत ही उस उस जमाने की, हाँ, बहुत ही ब्यूटीफुल लेडी है ये। हाँ, समझ लीजिए मिस हड़प्पा है ये। क्या है? मिस हड़प्पा, ध्यान रखिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, वापस से हम बढ़ते हैं। हाँ, टेक्नोलॉजी एंड क्राफ्ट की बात करें तो सबसे पहले बात करें तो मेसोपोटामिया और पुराने ग्रीस के जो है उससे भी ज्यादा हम यहाँ पे अर्बनाइज्ड थे, सबसे ज्यादा जी हाँ। और along with stone but were well acquainted with bronze. मतलब स्टोन ठीक है, आयरन हमको पता नहीं, हाँ, लेकिन ब्रॉन्ज का ये कटिंग कर देते, डांसिंग गर्ल बना दी ब्रॉन्ज की, बियर्डेड मैन बना दिया, मतलब अजी इतना शानदार। देखो यहाँ पे, हाँ, हड़प्पा क्राफ्टिंग बीट्स, आयरन इनको नहीं पता था, ये तो अपन को पता ही है, है ना। और they were aware of the use of wheel, wheel के यूज, यूज के बारे में भी उनको पता था, इससे हम यहां से अपन देख सकते हैं, ठीक है। चलो आगे देखते हैं।
हिंदी के अंदर जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट है वो हिंदी का लिख सकते हैं आराम से। फिर आता है नाम ट्रेड एंड कॉमर्स। उन्होंने बोट्स का यूज किया पानी के अंदर, क्योंकि उसका लोथल के अंदर एविडेंस मिला है हमको। बुलक कार्ट्स का यूज किया ट्रांसपोर्टेशन के लिए, ठीक है। यानी कि यहां से मेसोपोटामिया, ग्रीस भेजते थे, है ना, बोट्स के थ्रू उस जमाने में, सोचो, है ना। Carried exchange through a barter system, barter system चलता था। देखो पैसा तो कहां से लाएंगे, नोट तो कहां से लाएंगे, तो तू मुझे आटा दे दे, मैं तेरे को चावल दे देता हूं, ऐसे वाला बार्टर सिस्टम था। इंपोर्ट क्या क्या करते थे हम, मंगवाते थे, देखो gold, silver, copper, tin, jade, sterile, ये सब क्या करते थे हम, मंगाते थे। और एक्सपोर्ट क्या करते थे, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स। एग्रीकल्चर हमारे इंडिया में बहुत अच्छे लेवल का हुआ करता था। अब तो खपत इतनी है कि एग्रीकल्चर खराब हो चुका है। कॉटन गुड्स, दुनिया में सबसे ज्यादा कॉटन, कपास कहां उगती थी, इंडिया में। हड़प्पा सिविलाइजेशन इंपॉर्टेंट ही किस लिए है, कॉटन के पीछे है। फिर टेराकोटा फिगरिन्स, बीड, बीड्स छोटे छोटे कंगन जो होते थे, कंगन जो आज दिन तक हमारी जो इंडियन बहुएं हैं, इंडियन फीमेल्स हैं जो पहनती है, उस समय से है ये, ठीक है। अरे आज तो मैं आपको लिपस्टिक की फोटो दिखाऊंगा। हड़प्पा सिविलाइजेशन में जो लिपस्टिक यूज करते थे उसकी भी फोटो आज मैं दिखाने वाला हूं आपको, ठीक है। लोथल में आइवरी प्रोडक्ट्स और कॉपर का। चलो आगे देखते हैं। इस तरह का ये ट्रेड होता था, देखो, हाँ आ, देखो अब रियल फोटोज तो है नहीं, तो जो चीज मिलती है वो आपको बताता हूं। और एक बहुत ही शानदार ये फोटो, ये रोमन आ, रोमन फोटो है ये, और इसका जो सील है हमारे भारत के आ, लोथल में मिला है, ठीक है। और ये वाली फोटो, इसका मतलब ये है कि लोथल के साथ डायरेक्ट कनेक्शन था उन लोगों का। नेक्स्ट देखते हैं सोशल ऑर्गेनाइजेशन। सबसे पहली तो अर्बन हैबिटेशन था, ये आपको पता है, हाँ right. Merchants and priest were important class of this group. जैसे आपको पता हो तो वर्ण सिस्टम के अंदर जो सबसे ऊपर वाले जो थे वही है ये, ठीक है। Harappa were fashion conscious, fashionable थे, क्या थे, फैशनेबल बहुत थे हड़प्पा वाले, मेल्स और फीमेल्स दोनों। Different hair styles, hair styles रखते थे अलग अलग तरह की, और बियर्ड रखते थे। जो आज अभी ये जो 2021 में 20 में जो चल रहा था वो तो 4500 साल पहले ही हो गया था। The use of cosmetics was common, cinnabar, lipstick and collyrium, ठीक है, ये सब चीजें जो है यहां पे हुआ करती थी। जी जी बिल्कुल, लिपस्टिक दिखाएंगे, हाँ दिखाएंगे। नेकलेसेस चलता था, फिलेट्स चलता था, आर्मलेट्स चलता था, फिंगर रिंग्स पहनते थे वो, है ना। वर Worn by both men and women, बिल्कुल नेकलेसेस मेल भी पहनते थे, but bangles, girdles, anklets, earrings were worn by women only. अब चूड़ियां तो लड़के क्यों पहनेंगे, है ना। हाँ, फिर beads were made from gold. Beads जो है ना छोटे छोटे जो बनाते थे, गोल्ड से बनाते थे, कॉपर से बनाते थे, है ना, अलग अलग तरह की बनाते थे। अच्छा, fishing, hunting and bull fighting भी प्राचीन जमाने से चल रहा है। साउथ के अंदर अभी भी बुल फाइटिंग होती है, ठीक है, वो कब से चल रही है देखो। फिर आगे देखो, सबसे पहले चीज तो मैं आपको बता देता हूं, आप कोई बता सकता है, गैस कर सकता है ये क्या चीज है? हाँ, ये क्या चीज है? आज से 4000 साल पुराना कंघा। तो भी प्रिसाइज बात करूं अगर मैं तो 4003 या 4 साल हुए हैं इसको। हाँ, कोम है ये, हाँ कंघा है ये, वुडन। लेकिन इस वुडन कंघे के ऊपर कुछ ऐसा आ, मतलब कि ऐसा कुछ ऑयल या फिर ऐसी कुछ चीज चढ़ाई हुई थी कि ये आज दिन तक खराब नहीं हुआ है। वुडन है ये, ठीक है, लेकिन ये अभी तक खराब नहीं हुआ है। और अपने यहाँ पे लकड़ी के जो फर्नीचर है इसको तो दीमक लग जाती है, लेकिन अभी तक आज दिन तक दीमक नहीं लगी। कितना? 4000 साल पुराना। ये मास्क जो आपने बाहुबली मूवी में देखा था, हाँ, बाहुबली मूवी के अंदर बहुत सारी चीजें जो ली गई है वो हड़प्पा सिविलाइजेशन से ली गई है, ठीक है। तो ये जो है आपको, हाँ हाँ जी, ये बहुत जरूरी है। ये एक्चुअली कोई भी स्टूडेंट हो, चाहे बड़े से बड़ा व्यक्ति हो, सबको ये ज्ञान प्राप्त होना चाहिए अपने भारत का असली हिस्ट्री है ये, ठीक है। हाँ, फिर देखो, ये आपको पता है क्या है? ये है आ, सामने का आईना। अब आईना उस समय कैसा होता था अब अपन को तो नहीं पता, लेकिन ये आईना है और इसके अंदर क्या है कि वो आंखों का जो काजल होता है वो लगाते हैं, ठीक है, और फिर आंखों का काजल हटा देते हैं और ये उसको रख देते हैं ताकि खराब ना हो, राइट। फिर है यहां पे ये फोटे छोटे छोटे टॉयज है, और यहां पे ये श्रृंगार करने के लिए, फीमेल्स के श्रृंगार करने के लिए जो अपन अभी स्ट्रेटनर यूज करते हैं ना, हाँ हाँ, ये सूरमा कहते हैं इसको, राइट, वही वही सूरमा। तो ये स्ट्रेटनर करने के लिए जो है बालों को लड़कियां ये लगाती थी। और ये देखिए यहाँ पे ये बीड्स है छोटे छोटे, जिससे क्या है नेकलेसेस, हाथ के बैंगल्स और ये सारी चीजें बनाते थे, राइट। अभी लिपस्टिक आई नहीं है, लिपस्टिक अभी आएगी, हाँ। और ये तो आपको पता ही है, आ, ये है हमारी मिस हड़प्पा, जो कि इतना बड़ा जो है आप सबकी favourite Miss Harappa is here, ठीक है।
आ, अगर सॉरी अगर ज्यादा बोल दिया हो तो हाँ प्लीज थोड़ा कुछ करना मत, है कि नहीं? हाँ, पता पड़े हड़प्पा रात को सपने में आ गई हमें हड़प्पा, लफड़ा हो जाएगा ना मेरे तो बिना मतलब का। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, सॉरी बोल देना सब। हाँ ना, अभी भी लगाते हैं सूरमा तो, तो सोचो आप 4000 साल पहले भी लगाते हैं। हाँ ये हुई ना बात। देखो आप यहां पे ये जो चीज आपको दिख रही है ये लिपस्टिक है। क्या है? लिपस्टिक। हाँ, in India the use of lipstick can be traced back to the Indus Valley civilization where people used ochre to colour their lips. ठीक है, तो यहां पे इस तरह की अगर आपको बहुत अच्छे से दिख रही हो तो ये लिपस्टिक है। हाँ अल्केश जी देखो, हाँ सॉरी दीदी बोल रहे हैं इनको, हाँ बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ऑसम, राइट। तो और ये वाला जो पत्थर है, इस पत्थर के ऊपर जो है आ, काजल टाइप का जो होता है ना वो लगा हुआ है, काला काला कुछ है। हाँ ये दोनों चीजें इंपॉर्टेंट थी ये, ठीक है। उस जमाने में जो है आ, ये क्या करते थे कि ये जो काला चीज है ना ये यहां पे लगाते थे या कहीं लगाते थे, तो हाँ राइट। फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। देख लो सबूत भी है हमारे पास। हाँ पूजा है, ठीक है, हाँ इनको जो भी पूजा है इनका नाम, तो ये सब लड़कियां मेकअप लगाई हुई लग रही है ना आपको, तो ये मेकअप कहां से आया? मोहनजोदारो मूवी का है ये, मोहनजोदारो मूवी का सीन है, तो ये सब इधर से ही आया होगा, है कि नहीं? हाँ चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये हिंदी वाले हिंदी देख सकते हैं। पॉलिटी, अब देखो मुझे बताओ, कहीं पे भी अपन रहेंगे तो पॉलिटिक्स तो चलती ही है, है ना। आप चाहे कॉलोनी में ही क्यों नहीं रह लो, तो कॉलोनी में भी एक जना कोई परेशान करने वाला होता है, कुछ एक सपोर्ट करने वाला होता है, हर जगह ऐसा होता है। तो सेंट्रल अथॉरिटी may have contributed to uniform culture, हर जगह एक सही कल्चर ही फॉलो था। नो क्लियर ऑर्गेनाइज्ड फोर्स और स्टैंडिंग आर्मी, आर्मी वार्मी की जरूरत ही नहीं थी इन लोगों को, नॉर्मल था। Priest did not rule in Harappa, आ, जो साधु लोग थे, हाँ, तो वो क्या है कि आ, Harappa, priest did not rule Harappa, वो हड़प्पा को रूल नहीं करते थे साधु लोग, as they did in in lower cities. Mesopotamia के अंदर जो है, हाँ, वो प्रीस्ट राज करते थे, लेकिन यहां पे नहीं करते थे, और ना ही किसी राजा का प्रमाण है। तो ये कहा गया है कि क्लास ऑफ मर्चेंट्स, जो अमीर लोग होते थे, जो मर्चेंट्स होते थे, वो लोग राज करते थे इसको, और वही लोग सिटाडेल में रहते थे। सिटाडेल मतलब ऊपर की साइड में। हाँ भाई बिल्कुल आयुष, मैं वही बात कर रहा हूं कि पंचायती करने वाले लोग तो होते ही हैं। हाँ पंचायती राज, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये एक बहुत भारी है जी, बिल्कुल इराक वाला मेसोपोटामिया की बात हो रही है।
Seal made deity Pashupati Shiva, ये एक्चुअली हाँ ये पशुपति शिवा की फोटो है, बिल्कुल, हाँ महादेव। तो अगर सबसे पहले जो है पूजने वाले जो भगवान है वो कौन है? महादेव, जिनको पशुपति शिवा नाम से बुलाते हैं, या फिर प्रोटो शिवा, ठीक है। और थ्री हॉर्न्ड हेड्स है and is represented in the sitting posture of a yogi, yoga करते हुए। तो इससे पता चलता है कि देखो योगा हमारे यहीं का है, है कि नहीं? हाँ। With one leg placed above the, तो वो जो आसन होता है उसके अंदर बैठे हैं ये, सराउंडेड बाय, यहां पे ये जरूरी है, एलिफेंट, टाइगर, राइनोसोरस, बफेलो और दो डियर। इनका सिग्निफिकेंस पता है क्या है? ये अशोका का जो चक्र है उसके नीचे की साइड में भी है, राइट जी। आगे बढ़ते हैं। प्रिविलेंस ऑफ फलुस लिंगम, देखो लिंगम और योनि वर्शिप भी होता था, फीमेल के और मेल के जो प्राइवेट पार्ट्स है उनका भी जो है ये लोग रिलीजियस प्रैक्टिस में यूज लेते थे, तो उनकी फोटो बना के और उनको पूछते थे। उस समय की बात है ये, ये बहुत कम लोगों को पता है। The Rigveda speaks of non Aryan people who were phallus worshippers. तो जो नॉन आर्यन लोग हैं, और ये ऋग्वेद में भी इसका प्रमाण है, तो दो दो जगह एक ही बात लिखी हुई है तो हमको माननी ही पड़ती है। और चीफ फीमेल डीटी की बात करें तो वो मदर गॉडेस थी। मदर गॉडेस का मतलब क्या है? फीमेल की जो मां होती थी उनको। They are they also worship fire, fire की भी वर्शिप करते थे। आग की तो हर कोई वर्शिप करता है क्योंकि आग से ही खाना बनता है, है ना, इसीलिए। The people of Indus region also worship trees, people tree को वर्शिप करते थे, इसका भी प्रमाण क्या है, सील में मिला है हमको। एंड एनिमल्स, यूनिकॉर्न और हम्प्ड बुल को पहले इनको पूजा करते थे और पूजा करने के बाद में फिर इनसे काम भी करवाते थे। Harappa believed in ghost and evil forces, ये भी प्राचीन जमाने में भी जो है भूतों को और ये एविल फोर्सेस, नेगेटिव एनर्जी को जरूर मानते थे। तो जब नेगेटिव एनर्जी को मानते थे तो फिर भगवान को भी मानेंगे इस तरह से। Therefore they use amulets against them. तो ये मानते थे कि ताबीज अगर अपन बांधेंगे तो एविल शक्तियां अपने पास में नहीं आएगी। Right. Religious practices, script, script तो इनकी और भी शानदार, हाँ ठीक है। स्क्रिप्ट जो है यहाँ पे ओल्डेस्ट स्क्रिप्ट है इंडियन सब कॉन्टिनेंट की, सबसे पुरानी, और पिक्टोग्राफिकल स्क्रिप्ट है जो कि अभी तक कोई भी समझ नहीं पाया है। आप भी ट्राई कर सकते हैं, आप समझ गए तो आप करोड़पति, अरबपति, खरबपति बन सकते हैं। राइटिंग वॉज बोस्ट्रोफेडॉन, बोस्ट्रोफेडॉन करके जो आ, होती है राइटिंग, वो कैसी होती है देखो, कल मैंने आपको खरोस्ती लैंग्वेज के बारे में बताया था जो इधर से लिखते हैं, ठीक है, लेकिन ये जो बॉस्ट्रोफिडॉन है ये कैसे लिखते हैं देखो, यहां से शुरू होते हैं, फिर यहां से लिखते हैं, फिर इधर से शुरू होते हैं, फिर ऐसे लिखते हैं। इस तरह की जो है इसको हम क्या कहते हैं यहाँ पे, बॉस्ट्रोफिडॉन। हाँ, और इस तरह से देखो, this is an example of text that has been written, ऐसा इस तरह से वो लोग लिखते थे। कहां पे? हड़प्पा सिविलाइजेशन के अंदर। ऐसे ट्रेसेस हमको पता पड़ा है जो मोस्ट फेमस आर्कियोलॉजिस्ट हैं उन्होंने बताया है। नेक्स्ट, स्क्रिप्ट हो गई है अपनी। फिर है आर्ट। मतलब इतनी फेमस आर्ट जो 4000 साल बाद तक भी जिंदा है, इससे बड़ी और क्या बात हो सकती है, है कि नहीं? तो ब्रॉन्ज कास्टिंग की बात करें जो कि लॉस्ट वैक्स टेक्निक से, लॉस्ट वैक्स टेक्निक क्या मतलब क्या होता है कि अपन मोमबत्ती लेते हैं, मोमबत्ती को जलाते हैं, हाँ, तो फिर वो वापस मोमबत्ती बन जाती है, फिर अपन उसको वापस जला सकते हैं। तो जब उसका लॉस्ट हो जाता है वैक्स, मतलब कि बार बार जलाने के बाद वो क्या है, ये एक मूर्ति की शेप में दे देते हैं और साथ में उसको क्या कर देते हैं, हाँ, मेल्टिंग वैक्स करके और उसमें करके अपन क्या करते हैं, ब्रॉन्ज डाल के बना दिया इसने, और ये ऐसी तरह की डांसिंग गर्ल बन गई। She stands in a tribhanga dancing posture. Tribhanga dancing posture के जितने भी जो एविडेंसेस हैं वो नटराज मूर्ति के साथ तो मिले ही है, साउथ की बहुत सारी मैन्युस्क्रिप्ट में लिखे हुए हैं, और वो यहाँ पे हड़प्पा सिविलाइजेशन में भी मिले हैं। मतलब इतनी ज्यादा इतिहास की बातें, कुछ पन्ने गायब हो जाते हैं, तो अपने भारत का इतिहास सच में ही बहुत अलग सा ही था। हाँ, और सही बात कहें तो बिल्कुल ही अलग लेवल पे था। नेक्स्ट, स्टोन स्टैच्यूज। ठीक है, स्टोन स्टैच्यूज की अगर हम बात करें तो बियर्डेड मैन था, देखो यहाँ पे, हाँ, जिसको गोपा नाम से बुलाते, प्रीस्ट। ठीक है, शॉल ओढ़ी हुई है और देखो स्टाइल भी फुल मार रहे हैं भाई, देखो, हाँ, सर पे भी कुछ लगाया हुआ है, हाँ, स्टाइलें हैं, अब क्या कर सकते हैं, एकदम वो जो चर्च के फादर होते हैं उस तरह की स्टाइल है। रेड सैंड स्टोन से देखो, रेड सैंड स्टोन नाम है, लाल नहीं है। देखो अब उस समय का पुराना लाल का काला हो गया, क्या करें तो अब हम। आ, मेल टोर्सो की है, यानी कि आधा आदमी की तस्वीर है, और किसी ने बनाई होगी, पूरी बन नहीं पाई होगी, आधी रह गई होगी, हाँ, और वो आदमी मर गया होगा, या तो कुछ भी बोल सकते हैं अपन यहाँ पे। तो ये हड़प्पा के अंदर मिली है, ठीक है, हड़प्पा के अंदर। फिर आगे बढ़ते हैं, आर्ट के बाद, अच्छा और भी है, और टेराकोटा फिगर्स है, आ, ये वाला, ये मदर गॉडेस है, हाँ, ये मदर गॉडेस है। ऐसा कहते थे कि इनसे जो भी मांगोगे आपकी विश पूरी हो जाएगी। तो आपको भी जो आप भी मांग लो अपने judiciary के लिए, है कि नहीं, क्या पता आपकी भी विश पूरी हो जाए। हाँ ठीक है, दस रुपए की डेयरी मिल्क का बोल देना और खुद ही खा लेना, सही रहेगा। हड़प्पा वाले बुरा नहीं मानते क्योंकि वो अर्बन है, वो इन चीजों में विश्वास नहीं रखते, टांग खींचनी, बुरा करना ना। टेराकोटा फिगर्स की बात करें तो आ, ये mother goddess mask of horn deity कहाँ है, ये है, ये वाला है। और टॉयज, छोटे छोटे टॉयज भी मिलते हैं, राइट। इस तरह का जो है बहुत सारा अपने को आ, पता पड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा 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 अच्छा, ये तो मैं आपको बताना ही भूल गया कि देखो अगर बारह, मैं हड़प्पा के साथ में देखो आप बारह महीने का Subscription लोगे तो छह महीने का आपको क्या मिलेगा, हाँ बिल्कुल मुफ्त मिलेगा। लेकिन कोड आपको क्या लगाना है, linking, linking कोड यूज करके एटीन मंथ्स का अगर आप Subscription लेंगे तो सिक्स मंथ्स का। तो जो एलएलबी फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर में है तो उन लोगों के लिए ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। और जो लोग प्री और मेंस की तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए ये वाला, ठीक है। और ये बैच तो आपको पता ही है छब्बीस जून से स्टार्ट हो ही रहा है। मेरी क्लासेस शेड्यूल आज हो जाएगी इसमें। और प्लस और आइकॉनिक दो तरह के Subscription होते हैं, linking कोड से आपको डिस्काउंट, अच्छा फाइव परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट तो है ही, और ये भी चीज है, दोनों चीजें हैं, ठीक है। चलो अब बात करते हैं, हाँ देवियों की कृपा भी तुरंत हो गई है, बिल्कुल सही कह रहे हो आप। हाँ अब बात करेंगे हम, अभी तो बाकी है, हाँ अभी तो बाकी है, finding of Indus valley civilization. तो क्या क्या चीजें indus valley civilization में मिली है हमको, कहां पर क्या मिला है वो तो पढ़े कम से कम, है कि नहीं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हड़प्पा की। तो हड़प्पा के अंदर सबसे जो पहली चीज है वो मिली है ग्रेनरीज। अब ग्रेनरीज कैसी मिली है वो मैं आपको बताता हूं। एविडेंसेस कम है लेकिन जो वेट हिसाब से जो है ऐसा बनता था ग्रेनरीज। ये है ग्राउंड फ्लोर, ग्राउंड फ्लोर का बता रहा हूं मैं। एक रास्ता होता था, ये कमरा होता था, ठीक है, इसका ये रास्ता, इस रूम का ये रास्ता, इस रूम का ये रास्ता, इस रूम का, हर एक के अलग अलग रास्ते और बीच में एक छोटी सी गली। अलग अलग जगह पे अलग अलग अनाज रखते थे। जैसा ये ग्राउंड फ्लोर था उसके जैसा जैसा फर्स्ट फ्लोर भी था, बस फर्स्ट फ्लोर तक ही था, सेकंड फ्लोर कोई नहीं था। तो ऐसी ग्रेनरी मिली है जहां पे अनाज को रख सके हम, और ऐसी एक जगह नहीं मिली है, सात से आठ जगह पे ऐसी ग्रेनरीज मिली है। यानी कि आ, ट्रेड तो होता ही था, वहां पे सामान रखते थे, तो एक बहुत अच्छी बात है ये। फिर है रेड सैंडस्टोन, जो कि मैंने अभी आपको बताया था, रेड सैंडस्टोन, इस तरह का रेड सैंडस्टोन था। हाँ, फिर आगे देखते हैं, आ, हाँ ये रहा मेल टॉर्सो हो गया था। Stone symbol of lingam and yoni, lingam और योनि का जो है एक स्टोन सिंबल मिला था। पेंटेड पोट्री मिली थी इस तरह की जिसमें बुल शेप होते थे। मदर गॉडेस यहीं से मिली थी। और डाइस, ये देखो लूडो, जो कोविड के अंदर आपने कितना खेला होगा मुझे भी पता है, क्योंकि मैं भी यही खेलता था। सुबह और शाम को एक एक गेम तो फिक्स था ही। टाइम पास कैसे करें बताओ, है ना। कोविड में कोई पढ़ाई तो होती नहीं थी, तो क्या है यहाँ पे आ, इस तरह का डाइस मिला था उस जमाने में, ठीक है। देखो नंबर्स भी दिख रहे हैं अभी भी अच्छे से, पत्थर का होता था लेकिन ये। फिर है मोहनजोदारो, ठीक है। मोहन अच्छा ये तो मैंने बताया नहीं, हाँ हड़प्पा जो है ये रावी नदी पे था। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, हाँ हाँ वही शकुनी मामा का है बिल्कुल। मोहनजोदारो जो है ये इंडस वैली, इंडस रिवर पे मोहनजोदारो था। मोहनजोदारो को दूसरा नाम भी है एक, डेड माउंड। ऐसा कहते हैं कि ये जो शहर है ये सात बार उजड़ा है, यानी कि सात बार बाढ़ आई है। अब मुझे बताओ जो इंडस रिवर के पास में शहर है उसमें तो बाढ़ आनी तय है ना, है कि नहीं। तो आर डी बैनर्जी ने ये 1922 के अंदर डिस्कवर किया था। सेकंड लार्जेस्ट साइट है। देखो मैं मैं जो आपको पढ़ा रहा हूं ना ये बिल्कुल लेटेस्ट है, विथ करंट अफेयर्स का तड़का, ये ध्यान रखिएगा। बिल्कुल भी ये कल तक की है, ये कल तक भी नहीं कह सकते, आज तक का मैं आपको पढ़ा रहा हूं। पहले के जमाने में ये फर्स्ट लार्जेस्ट साइट होती थी, लेकिन अभी क्या है, सेकंड लार्जेस्ट साइट है। पोस्ट क्रिमेशन ब्यूरियल, यानी कि क्रिमेटरी के बाद की जो दुनिया है उसके लिए भी हम यहां पे सामान रखते थे, ठीक है। बहुत सारे पॉट जो मरता था उसके साथ में रखते थे। हाँ, ग्रेट ग्रेनरी, यहां पे भी देखो ग्रेनरी मिली है, लेकिन बहुत बड़ी मिली है। ग्रेट बाथ, सबसे लार्जेस्ट बिल्डिंग ऑफ सिविलाइजेशन कौन सी थी यहाँ पे, ग्रेट बाथ। पशुपति की सील मिली है और ब्रॉन्ज डांसिंग गर्ल यहां पर भी मिली है, दोनों जगह मिली है। हाँ, और ये तरह का देखो यहाँ पे इस तरह का ये चीज यहाँ पे था। हाँ, ये दोनों का अच्छा ब्यूरियल जो है ये कॉमन है। कॉमन का मतलब क्या है, यहाँ पे पति और पत्नी को साथ में ही जो है बरी कर दिया था। तो ये भी हो सकता है कि सती प्रथा उस समय चलती हो, लेकिन एविडेंसेस नहीं है इसलिए। हाँ, तो वो पहले जमाने में कोई आशिक होते होंगे कि देख तेरे बिना तो मैं रह नहीं पाऊंगा, तो ये मर गया तो मैं भी जी के क्या करूंगा या करूंगी, तो खुद भी चला जाता हो, ऐसा होता होगा। मोहनजोदारो जो है उसका ये वाला, हाँ ऐसा लग रहा है करण अर्जुन मूवी का पोस्टर लेके आया हूं मैं आपके लिए। हाँ, तो ये एक्चुअली ग्रेनरी है, ग्रेट ग्रेनरी है, हाँ, और ये है ग्रेट बाथ। अब इस ग्रेट बाथ के बारे में मैं आपको थोड़ी सी चर्चा करना चाहता हूं, ठीक है। ग्रेट बाथ की अगर हम बात करें तो समझ लीजिए ये ग्रेट बाथ है। यहां पे एक कुआं लगा हुआ था, यहां से पानी इसके अंदर आता, ठीक है। फिर यहां से पानी सब लोग नहा लेते तो पानी गंदा होता है, इसको इस शेप में रखा हुआ था कि पानी इस तरफ ही फ्लो होगा, तो इस तरफ फ्लो होता था। यहां पे दूसरा कुआं लगा हुआ था, तो गंदा पानी सारा इसमें जाता था, फिर इस शेप से यहां पे जाता था। तो जो गंदा पानी है इसके बीच में बहुत सारे कुछ चारकोल और अलग-अलग तरह की चीजें लगाते थे, जिससे क्या है कि पानी फिल्टर होके वापस रीयूज हो जाता। तो इस तरह से क्या है कि बार-बार यूज कर सकते थे उसी पानी को। इतना शानदार था यहाँ पे, मैंने कहा ना advance drainage system Harappa civilization का एक बहुत पार्ट था, और ये आज भी नहीं होता है, उस जमाने में होता था, आज भी ये नहीं होता है, राइट। अभी तक इतनी अच्छी टेक्निक नहीं आई है। चनुदारों की अगर हम बात करें तो ये एनजी मजूमदार ने डिस्कवर किया था 1931 में, आ, मतलब हड़प्पा के 10 साल बाद। इंक पॉट मिला यहां से, लिपस्टिक मिली, मेटल वर्कर्स मिले, शेल ऑर्नामेंट मिला और बियर्ड मेकर शॉप मिली। आ, समझ लो एक तरह से ये जो चनुदारो है, आपने करण अर्जुन मूवी देखी हो तो वहां पे चूड़ियों का बाजार दिखता है, है ना, अंदर वो खाई दिखती है, पत्थरों का काम चलता है, वो सब चनुदारो का है सीन, ऐसा समझ लो आप। और ये इंडस नदी पर है। Terracotta model of bullock carts, ये पूरे के पूरे म्यूजियम के अंदर एज इट इज रखे हुए हैं, अभी आज दिन तक ये प्रेजेंट है, राइट। फिर है लोथल। चलिए एक क्वेश्चन पूछता हूं मैं आपसे, कोई बता सकता है ये क्या चीज है? जब तक मैं ये बताता हूं आपको, आप बताएं ये क्या चीज है। ये ये सफेद और काले कलर का कुछ दिख रहा है, देखते हैं कौन बता सकता है, ठीक है, जब तक मैं ये बताता हूं। ये इस साइड नदी थी, है ना, और ये नदी के अंदर यहां पे शिप आती थी, फिर शिप यहां से वापस जाके नदी के किनारे रह जाती थी। इतना अच्छा सीन, हाँ सोचो आप, यहाँ पे अभी भी नहीं है हमारे इंडिया में कि शिप का अलग आने का रास्ता, फिर यहाँ पे शिप उतरती, सामान रखते, ये ग्रेनरी बनी हुई थी देखो यहाँ पे, हाँ, और उसके बाद वापस। बिल्कुल ये हस्क है, और हस्क क्या है? चावल का, ठीक है, बिल्कुल ऐश है ये, वेरी गुड। तो लोथल जो है ये भोगावा रिवर पर है और discovered by S Rao in 1953, 1953 में हुआ है। हाँ, इंपॉर्टेंट नेवल ट्रेड साइट है, देखो नेवल ट्रेड है, यहां से देखो एक दो चार शिप तो मुझे ही दिख रही है यहाँ पे। और क्रिमेशन साइट है, क्रिमेशन साइट मतलब जहां पे लोग रहेंगे तो वो मरेंगे तो सही ना, तो मरेंगे तो कहीं पे बरी तो करना पड़ेगा, तो वही है। डॉकयार्ड, डॉकयार्ड का मतलब क्या होता है? जहां पे शिप से सामान उतार के रखते हैं उसको डॉकयार्ड कहते हैं। तो सबसे बड़ा डॉकयार्ड कहां पे मिला है? लोथल में। ग्रेनरीज क्या होती है? जहां पे अनाज को रखते हैं, क्योंकि ये बनी हुई है देखो बड़ी बड़ी, देख लो। अगर ये ग्राउंड फ्लोर है तो ये ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर तो है ही ना, तो मैंने अभी आपको बताया था। फिर है राइस हस्क, वो जो चावल को जब जलाते हैं तो पीछे की साइड में उसकी ऐश रह जाती है, तो उसको हम कहते हैं हस्क। तो इस तरह का चावल का हस्क होता है। डबल ब्यूरियल, डबल ब्यूरियल का मतलब क्या है? मेल और फीमेल को साथ में बरी करते हैं तो उसको डबल ब्यूरियल। तो सबसे ज्यादा वो लोथल में मिले हैं। अच्छा चलो एक और चीज बताता हूं मैं, फोटो ये देखो, जन्म जन्म का साथ है, हम एक दूसरे का हाथ नहीं छोड़ेंगे। इतना छोड़ा है देखो, चार हजार साल से ऐसे ही पड़े, इससे ज्यादा क्या होगा। हाँ, लोग बातें करते हीर रांझा की और लैला मजनू की, यहां देखो, यहां जोड़ी ऑफ द सैनिटेरियन है कि नहीं जी। पापा मम्मी नहीं माने होंगे तो दफना दिया, हाथ छोड़ा नहीं होगा। अब बहुत सारी कहानियां बना सकते हैं अपन, तो अपन क्या है, एक्स्ट्रा टैलेंटेड लोग हैं। हाँ ये देखो, हाँ, इस तरह का यहाँ पे सो रहा है ये आदमी आराम से, और इस तरह के सामान भी इसके अंदर रखे गए हैं। हाँ ये तो इसके ऊपर ही पड़ा है ये तो, हाँ, और ये पता नहीं क्या है ये, ठीक है। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं, ये लोथल के सीन है ये। हाँ आगे बढ़ते हैं, धोलावीरा, अब आ जाता है धोलावीरा। धोलावीरा के बारे में मैंने आपको बहुत बार बता रखा है कि ये एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट? हाँ हाँ। It is also said that the shows the presence of system, बिल्कुल यही तो कह रहा हूं मैं, सती प्रथा जैसा ही कुछ लग रहा है ये। हाँ तो धोलावीरा जो है लूनी नदी पर है, इसकी भी बहुत खास बातें हैं। आर बिस्ट ने 1985 में इसको डिस्कवर किया था। यूनिक वाटर हार्नेसिंग सिस्टम, पानी को साफ करने का, हाँ बहुत ही अच्छा यहां पे सिस्टम था। देखो, and its storm water drainage system, ये जो देखो एक दो और ये तीन, ये तीन कुएं थे, कुएं मैंने अभी जस्ट आपको ये समझाया था आपको, देखो तो ठीक है, सेम मोहनजोदारो जैसा जैसा ड्रेनेज सिस्टम कहां मिला है अपने को, धोलावीरा में मिला है। ठीक है, तीन जो है यहां पे साफ करने का तरीका था, पानी को तीन पार्ट में डिवाइड करना, अच्छे से वाटर ड्रेनेज करना। और यहां पे एक मेगालिथिक स्टोन सर्कल है। मेगालिथिक का मतलब क्या होता है, बड़ा, ठीक है, लिथिक का मतलब क्या होता है, स्टोन, इस तरह का यह बना हुआ है। और अगर आप धोलावीरा जाओ कभी भी, गुजरात के अंदर है ये, तो ये वहां पे है अभी तक एज इट इज, ठीक है।
हाँ, लूनी नदी वही है जो राजस्थान से बह के आती है और गुजरात में होके कच्छ में अरेबियन सी के अंदर जो है मिल जाती है, वही है ये बिल्कुल। हाँ, सुरकोतड़ा, सुरकोतड़ा जो बात करें अगर हम यहाँ पे, तो ये गुजरात के अंदर है और एकमात्र ऐसी जगह है जहां पे घोड़ा मिला है। लेकिन इसकी एक बहुत फेमस बात है जो यूपीएससी के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत ही फेमस बात है, वो मैं आपको बताता हूं। देखो, राइट, ये ओवल शेप का बुरियल, ठीक है, जो कब्र है ना सारी की सारी स्ट्रेट होती है इस तरह की, लेकिन ओवल शेप है ये, एकमात्र पूरे वर्ल्ड में यहां पे यहीं पे है और कहीं नहीं है, राइट। हाँ राइट, ये ऐसे ही चल रहा है कब से, बट क्या है कि एकदम परफेक्ट चल रही है क्लास। हाँ देखा मैंने, राइट, कोई बात नहीं, बड़े बड़े क्लासों में छोटी छोटी बातें होती रहती है। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं हम। तो हॉर्स रिमेन्स सिर्फ कहां मिला है? सुरकोटा में मिला है। आ, ओवल ग्रेव मिले हैं, पॉट ब्यूरियल्स मिले हैं, मतलब कि पॉट के अंदर जो छोटा, अच्छा ये बताता हूं मैं, हाँ ये क्या है कि आ, मैंने पढ़ा था तो मैं आपको बता रहा हूं। जब कभी छोटा बच्चा जब मर जाता था, छोटे बच्चे जो जिनकी डेथ हो जाती थी, तो उनको छोटे पॉट के अंदर बरी करते थे और फिर उस पॉट को कहाँ रखते थे, उसमें, हाँ, और फिर उसका पेड़ बन जाता था। वो टेक्निक आज फॉलो कर रहे हैं, हाँ राइट, आज फॉलो कर रहे हैं। अच्छा, इंपॉर्टेंट पर्सन है, हो सकता है, हाँ, या फिर इसने कहा होगा देखो मेरी आखिरी इच्छा ये है कि मेरे को गोल कब्र में डालना, क्या पता है कि नहीं। Soldier sign on post shirt, यानी कि अच्छा एक चीज मैं बताता हूं, सब लोग बोल रहे हैं कि घोड़े का स्ट्रक्चर हो सकता था, लेकिन हमको क्या है यहां पे कुछ ऐसे बुलक कार्ड जैसा मिला है, और बुलक कार्ड के अंदर जो बुल्स होते हैं ना, बुल्स के पैरों के निशान नहीं, कुछ छोटे पैरों के निशान मिले हैं। तो यहां से आर्कियोलॉजिस्ट ने यह सोचा कि घोड़े का सबूत यहां पे हो सकता है। और ये जो जगह है सुरकोटड़ा, ठीक है, ये पाकिस्तान के पास में है और वहां पे घोड़े बहुत ज्यादा है, तो शायद जो है उन्होंने गैस करा हो कि सच में घोड़े हो सकते हैं। नेक्स्ट, कालीबंगन। हाँ, कालीबंगन की बात करें तो ये हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर है जो कि राजस्थान में है। ये एक घोष ने किया था, यहां पे मिली है वो बैंगल फैक्ट्री, ठीक है, यहां पे बैंगल फैक्ट्री मिली है और उस बैंगल फैक्ट्री की फोटो मैं ये आपके सामने लेकर आया हूं।
थोड़ा मुश्किल था ढूंढना बट मिल गया। ठीक है, आज एक तो सबसे बड़ी बात कोइंसिडेंस देखो, यहाँ पे योगा डे है आज, और मैंने बहुत मुश्किल से ये फोटो ढूंढी है, मैं आपको बताना चाहता हूं, बहुत ही मुश्किल से। इतना सारा पढ़ा दिया मैंने आपको, है गजब। ये तो हमारे हाँ लॉर्ड शिवा है, Pashupati Shiva with AI, artificial intelligence जो है पशुपति शिवा को कैसा बनाता, ऐसा बनाता। ठीक है, हाँ ये जो फोटो है ये वाली, ये फोटो बहुत मुश्किल से मिली थी। ये है आ, रियल फोटो है ये, ठीक है, हड़प्पा की है ये। हाँ बिल्कुल, चलो आगे बढ़ते हैं जी। मुझे तो पता नहीं था, हाँ कोइंसिडेंस मेरी लाइफ में बहुत होते हैं, तो ये ऐसा ही कुछ एक छोटा सा कोइंसिडेंस हो गया। बिल्कुल आगे बढ़ते हैं, अब कहाँ पहुंचे हैं हम? हाँ कालीबंगन आ गया। फायर अल्टर्स भी मिले हैं, फायर जो थी ना, फायर के छोटे छोटे काले तरह के पड़े थे। ठीक है, हाँ प्लोड फील्ड सरफेस भी हमको कालीबंगन से मिला है, यानी कि आ, पूरे खेत खेती किए हुए जो फील्ड होते हैं, मैदान, वो भी कहाँ यहाँ मिले हैं। और कालीबंगन कौन सी नदी पर है? घगर नदी पे, घगर घगर कहते हैं इसको। हाँ, अब बात करते हैं राखी गढ़ी। राखी गढ़ी भी घगर रिवर पर है। हनुमानगढ़ और जो हरियाणा का पार्ट है कालीबंगन, उसमें ज्यादा डिस्टेंस नहीं है। ये एक होश है, sorry, Rakhigarhi is the largest Harappa site in the Indian subcontinent. सबसे बड़ी हड़प्पा साइट कौन सी है? राखी गढ़ी ही है। ठीक है, और राखी गढ़ी में अभी 2023 में, ये 2023 की फोटो है, ठीक है, आई थिंक फेब्रुअरी, यानी कि आज से तीन महीने पुरानी। मैंने कहा था ना करंट अफेयर्स का तड़का हमारी क्लास में चलेगा, तो वही है ये, तीन महीने पहले ये मिला है इस तरह का, उस अभी तक और कुछ मिला नहीं है आज तक। ठीक है, तो ये इस तरह की कंकाल मिली और कंकाल के पास में ये चीजें मिली हैं। और जो मीडिया से छुपाया गया वो भी मैं आपको बताता हूं। एक पॉट के अंदर सिक्के मिले हैं जो कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने अपने पास रखा है, उसका खुलासा नहीं किया है। ठीक है, ये भी मैं आपको बता देता हूं। The site was excavated by Amarendra Nath of ASI. ASI मतलब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के जो हेड थे उस समय के, उन्होंने ये एक्सकेवेट किया है। ठीक है, और राखी गढ़ी कौन सी नदी पे है? घगर नदी पे। हाँ, ये आज की फोटो है, नहीं आज की नहीं, सॉरी सॉरी, दो दिन पुरानी फोटो है ये। हाँ, दो दिन पुरानी फोटो है। आ, ये सारा का सारा खोद चुके हैं, ये अभी तक कुछ नहीं मिला है। अब इधर आगे खोदेंगे, धीरे धीरे आगे खोदते जाएंगे, राइट। हाँ, आगे बढ़ते हैं।
डिक्लाइन। अच्छा, हड़प्पा सिविलाइजेशन का डिक्लाइन क्यों हुआ, ये अभी मैं आपको मेंस का क्वेश्चन भी पूछूंगा। अच्छा, मेंस का क्वेश्चन तो मैं इधर बता रहा हूं, और प्रीलिम्स जो की जो तैयारी है एमसीक्यू वो मैं 12-15 की क्लास में आपको कराऊंगा। तो 2000 बीसी आईवीसी का मतलब यहां पे होता है Indus valley civilization decline and gradually faded away, तो वो बिल्कुल ही खत्म हो गई थी। तो उसके रीजन क्या था? पॉसिबल रीजन एक तो था डिक्लाइन सॉइल फर्टिलिटी, आ, खाने को कुछ था नहीं, सॉइल फर्टिलिटी खत्म हो गई, आगे से रिलेशन टूट गए, तो वो क्या हो गया यहाँ पे मर गए। डिप्रेशन इन लैंड, लैंड धस गया, जमीन के अंदर दब के मर गए, हो सकता है ये रीजन। आर्यंस इन्वेजन, आर्यंस आ गए थे और उन्होंने इनको मार दिया, हो सकता है। डिक्लाइन ऑफ ट्रेड, वही सेम चीज है ये। फ्लड्स, बाढ़ आ गई, मोहनजोदारो में तो बिल्कुल बाढ़ ही आई थी। और अर्थक्वेक, अर्थक्वेक की वजह से भी जो है सारे के सारे लोग मर गए, ये रीजंस हो सकते हैं। Most acceptable reason is ecological imbalance. ऐसा कहा गया था कि पूरी की पूरी जो आ, धरती है, धरती मतलब आ, पानी के अंदर डूब गई थी और इकोलॉजिकल इम्बैलेंस हो गया था, फिर धीरे धीरे आइसबर्ग बनते गए। तो ये सबसे एक्सेप्टेबल रीजन ये है, इकोलॉजिकल इम्बैलेंस। अब जो चीज मैं बता रहा हूं वो थोड़ा ध्यान से देखिएगा। ये मैंने ऐसे हड़प्पा की फोटो है ये। हाँ। Analyse the elements of urban civilization in Harappa culture. तो आपको मैंने जो स्टार्टिंग में बताया वो आपको करना है, ठीक है। ये जो आंसर है ये होगा 200 वर्ड्स में, 200 शब्दों में लिखना है। फिर व्हाट आर द रीजंस, देखो मैं आपको बता देता हूं, प्रीलिम्स की तैयारी करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन प्रीलिम्स के साथ मेंस की तैयारी करना डबल अच्छी बात है, ठीक है। मतलब कि मेंस की भी तैयारी साथ में करो। व्हाट, क्योंकि अपन क्या है judiciary का एग्जाम दे रहे हैं, एलडीसी का तो दे नहीं रहे हैं। What are the main reasons या फिर what are the reasons of decline of IVC यानी कि indus valley civilization. अच्छा, इसके जो एमसीक्यू हैं ये तो मेंस के दो क्वेश्चन मैंने बता दिए। प्रीलिम्स के लिए 12-15 की जो क्लास है आज की, उसमें मैं एमसीक्यू लेके आया हूं, जो अभी पढ़ाया है उसके बेस पे एमसीक्यू है, तो अच्छा इंस्टेंट रिवीजन भी हो जाएगा आपका और फिर वापस पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये दो क्लासें मोर देन सफिशिएंट है gk gs के लिए, ठीक है। हाँ, और ये मेजर साइट्स के बारे में इसका स्क्रीनशॉट एक बार देख लो, ये आप लोगों के लिए एक एक्स्ट्रा बनाया था मैंने ये, हाँ, ताकि क्या है कि एक ही जगह हो जाए, राइट।
हाँ जी देखो, अगर आप नोट्स बनाते हो तो बहुत बढ़िया है, और नहीं बनाते हो तो और भी बढ़िया है, क्योंकि मैं नोट्स को जो है आपको linking laws के प्लेटफॉर्म पर मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। एक बार एंशिएंट gk खत्म हो जाएगी तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। और जिन भी स्टूडेंट्स को ये क्लासेस अच्छी लगती है वो कमेंट बॉक्स पे जरूर लिखें, और linking laws इंग्लिश ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, ताकि क्या है कि आपको मेरी क्लासेस के बारे में एक एक चीज का पता रहे। ठीक है, मैं आपके gk gs से सेगमेंट में चाहे करंट अफेयर्स का डील हो या फिर history, geography, polity, economics, science and tech, science, culture, environment, reasoning, mathematics और इंग्लिश ना, कंप्यूटर भी साथ में, तो ये सब मैं आपको बहुत अच्छे से करा दूंगा। ठीक है, चलो, और आपको पता ही है linking laws की फैमिली तो है ही शानदार, तो परफेक्ट है। और इसके अंदर आपकी फोटो आनी चाहिए, तब तो आए मजा। ठीक है, हाँ चलो फिर तो मिलते हैं हम कल फिर से इसी टाइम पे टेन थर्टी की क्लास में। Thank you, have a nice day and God bless you. Thank you and a very happy international yoga day.